हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Paper Hacker के यूट्यूब चैनल में। और आज हम शुरू करने जा रहे हैं अग्निवीर वायुसेना का प्रैक्टिस सेट नंबर सेकंड, ठीक है। और यहाँ तक मैंने प्रैक्टिस सेट वन आपको करा दिया है। प्रैक्टिस सेट सेकंड में तीस प्रश्न आपके रहते हैं, जिसमें से रीजनिंग और जीएस और मैथ तीनों का वेटेज रहता है। और जो है ये जो सेक्शन है इसमें तीस प्रश्न आपके रहने वाले हैं। ये आपका जो प्रैक्टिस सेट है, हम तीस प्रैक्टिस सेट की सीरीज कराने वाले हैं। और इसमें जो अगर आपको ये वाले प्रैक्टिस सेट चाहिए तो आप paper hacker dot in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं, पहले लगाकर उसका सॉल्यूशन भी देख सकते हैं या हमारे साथ लगा सकते हैं, किसी भी प्रकार से हम आप कर सकते हैं। ये तीस प्रैक्टिस सेट की आपकी सीरीज रहेगी, तीस प्रैक्टिस सेट की आपकी ये सीरीज रहेगी, ठीक है। तो चलते हैं पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न आपका क्या कह रहा है यहाँ पे? पहला प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने सबसे अधिक दिनों तक शासन किया। इसमें आपको बताना है इन चार ऑप्शन में से किसने सबसे अधिक समय तक शासन किया था। पहला है अलाउद्दीन खिलजी, दूसरा मोहम्मद बिन तुगलक, तीसरा है ब्रह्म लोधी और शेरशाह सूरी। इनमें से आपको बताना है कि किसने सर्वाधिक समय तक शासन किया था। तो इसका ऑप्शन नंबर बी आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर, यानी कि मोहम्मद बिन तुगलक जो था उसने सर्वाधिक समय तक शासन किया था। और एक और चीज आपको याद रखनी है, अगर पूछे कि दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल कब से कब तक था, दिल्ली सल्तनत का कार्यकाल कब से कब तक था सल्तनत का, तो आपको बताना है बारह सौ छह से पंद्रह सौ छब्बीस तक, पंद्रह सौ छब्बीस तक। और दिल्ली सल्तनत में जो पहला शासक था उसका क्या नाम था, कुतुबुद्दीन ऐबक, और उसने किसकी नींव डाली थी, कुतुब मीनार की नींव डाली थी, ठीक है। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, नेक्स्ट प्रश्न है निम्नलिखित राज्यों में से कौन सा राज्य बांग्लादेश से अपनी सीमा नहीं बनाता है। ये चार राज्य आपको दिए हुए हैं, चार राज्यों में से आपको बताना है कि कौन सा राज्य जो है बांग्लादेश से सीमा नहीं बनाता है। अब आपको पता है बांग्लादेश से एक राज्य जो है सबसे ज़्यादा सीमा बनाता है, उसका क्या नाम है, पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल में अभी सी में सीएम कौन है, ममता। तो ममता ही क्या हो जाएगी हमारी trick, M A M T A. इस टाइप के क्वेश्चन को क्या करेंगे आप, ज़्यादातर जो है उससे मैप से सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, ठीक है। मैप में देख के ज़्यादातर सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो यहाँ पर जो ट्रिक है हमारी वो है कि पश्चिम बंगाल की सीएम कौन है, ममता बनर्जी। तो सी पश्चिम बंगाल और ममता। अब पश्चिम बंगाल से आपको याद रखना है कि सर्वाधिक सीमा कौन बनाता है, पश्चिम बंगाल। उसके बाद में जो है मिजोरम, M for Mizoram, M से मिजोरम बनाता है, और असम, ए से असम।
एम से फिर से मणिपुर, सॉरी मिजोरम, मेघालय, मेघालय। आपको एक चीज ध्यान रखनी है कि मणिपुर इससे सीमा नहीं बनाता है। कौन सा नहीं बनाता है? मणिपुर इससे सीमा नहीं बनाता है। एम से मणिपुर आपको नहीं रखना है। और टी से क्या हो गया? त्रिपुरा। टी से हो जाएगा आपका त्रिपुरा और ए से फिर से असम। यानी कि असम जो है वो दो बार सीमा साझा करता है किसके साथ? बांग्लादेश के साथ में। और मिजोरम, मेघालय और त्रिपुरा, ये तीन राज्य भी सीमा साझा करते हैं। तीन और एक चार और एक पांच राज्य किससे सीमा बनाते हैं? बांग्लादेश से। और अगर पूछता है कि कौन सा ऐसा राज्य है तो दो बार सीमा साझा करता है किसके साथ में? बांग्लादेश में, बांग्लादेश के साथ में, तो आपको बताना है असम। ठीक है, तो इसमें असम भी है, मेघालय भी है, मिजोरम भी है, किस कौन सा नहीं है? नागालैंड नहीं है। तो हमारा जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? नागालैंड। ठीक है, नागालैंड क्या हो जाएगा सही आंसर, क्योंकि उसने पूछा है कौन सा सीमा नहीं बनाता है, तो कौन सा सीमा नहीं बनाता है? नागालैंड। ठीक है, तो चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा है, अगला प्रश्न है कि निम्नलिखित ग्रह युग्मों में से कौन से बिना उपग्रह के हैं? आपको इनमें से बताना है कि किसके उपग्रह नहीं है। ठीक है, जिस प्रकार से पृथ्वी का उपग्रह क्या है? पृथ्वी का उपग्रह चंद्रमा है, उसी उसी प्रकार से इनमें से आपको बताना है कि कौन से ऐसे युग्म हैं जिनके उपग्रह नहीं है। तो हमें पता है ये सूर्य है, ठीक है, ये क्या है? सन है यहाँ पर। और यहाँ से बुध से आपको शुरू करना है, बुध, फिर एक का गैप देना है शुक्र, बुध बृहस्पति, फिर आएगा एक का गैप के बाद शुक्र आ जाएगा। क्या आ जाएगा? शुक्र। यहाँ पे क्या आ गया? बुध, बुध फिर शुक्र, और उसके बाद क्या आती है आपकी पृथ्वी। ठीक है, बुध शुक्र और पृथ्वी। तीसरा ग्रह कौन सा आता है आपका? पृथ्वी। तो पृथ्वी से पहले के कौन से दो ग्रह हैं? बुध और शुक्र। और बुध और शुक्र जो होते हैं इन दोनों के क्या नहीं है? उपग्रह नहीं है। ठीक है, बुध और शुक्र के क्या नहीं है? उपग्रह नहीं है। और एक और चीज याद रखनी है आपको, शुक्र को क्या कहते हैं? पृथ्वी की जुड़वा बहन भी कहते हैं। ये चीज भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट हमारा प्रश्न है कि यदि राष्ट्रपति का पद खाली है तो उस पर उस उसे कितनी अवधि में के अंदर भरना आपको आवश्यक है। ठीक है, तो आर्टिकल नंबर बासठ दो के अनुसार, आर्टिकल नंबर बासठ के सिक्सटी टू टू के अनुसार ये कहता है कि छह माह में, छह माह में राष्ट्रपति के पद को भरना आवश्यक है। ठीक है, छह माह में राष्ट्रपति के पद को भरना आवश्यक है। तो आपका ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। एक चीज और आप याद रखेंगे, आप यहाँ से राष्ट्रपति का अगर आर्टिकल पूछता है कि राष्ट्रपति का पद, राष्ट्रपति का पद ये कौन से में है? तो आपको बना बताना है आर्टिकल नंबर बावन में क्या है, राष्ट्रपति का पद है, ठीक है। राष्ट्रपति के पद का विवरण किसमें दिया हुआ है, आर्टिकल नंबर बावन में, ठीक है, आर्टिकल नंबर बावन में। इसी प्रकार आर्टिकल नंबर बासठ में क्या दिया हुआ है, बासठ में लिखा है कि छह माह में जो है राष्ट्रपति के पद को भरना आवश्यक है। नेक्स्ट आपका प्रश्न हो जाता है कि सोनार में हम उपयोग करते हैं, आपको बताना है कि सोनार में हम कौन सी तरंगों का उपयोग करते हैं, रेडियो, श्रव्य, पराश्रव्य या अपश्रव्य। यानी कि जो सोनार होती है उसमें आप किसका, कौन सी तरंगों का प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा, आपको पता है कि जो श्रव्य तरंग, श्रव्य ध्वनि तरंगें क्या होती हैं उन्हें हम सुन सकते हैं, ठीक है, और ना तो हम पराश्रव्य को सुन सकते हैं ना अपश्रव्य को सुन सकते हैं। जो अपश्रव्य होती हैं वो 20 हर्ट्ज से कम की आवृत्ति वाली, 20 हर्ट्ज से कम की जो आवृत्ति होती है, 20 हर्ट्ज से कम, 20 हर्ट्ज से कम को क्या कहते हैं, अपश्रव्य कहते हैं। इन्हें क्या कहते हैं, अपश्रव्य तरंगें, अपश्रव्य, ये अपश्रव्य ध्वनि तरंगें होती हैं। और अगर वो पूछता है श्रव्य ध्वनि तरंगें, श्रव्य, तो आपको बताना है 20 से 20,000 तक, 20 से 20,000 हर्ट्ज तक जी की जो तरंगें होती हैं वो होती हैं श्रव्य तरंगें। ऐसे ही पराश्रव्य तरंगें अगर पूछेगा, पराश्रव्य, पराश्रव्य ध्वनि तरंगें जो होती हैं वो होती हैं 20,000 से अधिक, 20,000 से अधिक, 20,000 से अधिक की जो तरंगें होती हैं वो क्या कहलाती हैं, पराश्रव्य तरंगें, ठीक है। गलत लिख दिया मैंने वहां पे, ये यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये 20,000 से अधिक वाली पराश्रव्य होती हैं। श्रव्य आपकी होती है बीस से बीस से बीस हजार तक, ठीक है, 20 से 20,000 तक श्रव्य होती है। पराश्रव्य आपकी 20,000 से अधिक होती है और अपश्रव्य होती है आपकी 20 से कम, 20 से 20 हर्ट्ज से कम, 20 हर्ट्ज से कम वाली क्या होती है आपकी, अपश्रव्य तरंगें होती हैं। तो हम कौन सी तरंगों को सुन सकते हैं, हम श्रव्य तरंगों को सुन सकते हैं, यानी कि 20 से जो बीस हजार, बीस हजार के बीच में होती हैं हम उन्हें सुन सकते हैं, ठीक है। और, और जो सोनार में प्रयुक्त होती है वो कौन सी होती है, पराश्रव्य, यानी कि 20,000 हर्ट्ज से अधिक की आवृत्ति वाली जो तरंगें होती हैं उनका उपयोग हम किस में करते हैं, सोनार में करते हैं, ठीक है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्या कह रहा है, किस मानवांग में सर्वाधिक कोलेस्ट्रॉल उत्पादित होता है। आपको इसमें बताना है कि कौन सा ऐसा मानव का अंग है जिससे कोलेस्ट्रॉल सबसे ज्यादा जो है स्रावित होता है। तो ऑप्शन नंबर ए क्या कह रहा है, यकृत। यकृत मतलब लीवर में क्या होता है, सबसे ज्यादा कोलेस्ट्रॉल आपका स्रावित होता है। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है आपका कि भारत में दी जाने वाली कुल सब्सिडी में सबसे बड़ा भाग किसका है? क्या खाद्य सब्सिडी का है, उर्वरक सब्सिडी का है, पेट्रोलियम का है या पोषण का है? आपको ये बताना है, ठीक है। तो यहाँ से आपका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा खाद्य सब्सिडी, ठीक है। कौन सा हो जाएगा? खाद्य सब्सिडी, यानी कि जो सब्सिडी दी जाती है उसमें सर्वाधिक सब्सिडी किसे दी जाती है? खाद्य सब्सिडी को दी जाती है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं हम। नेक्स्ट क्या कह रहा है, पहली बार किस देश में टेस्ट ट्यूब तकनीकी द्वारा शेर के शावकों का जन्म हुआ था? आपको बताना है कि कौन सी, कौन सा ऐसा देश है जिसमें टेस्ट ट्यूब के द्वारा शेर के शावक यानी कि शेर के बच्चे का जन्म हुआ था, ठीक है। तो वो देश हो जाएगा आपका दक्षिण अफ्रीका। कौन सा देश हो जाएगा? दक्षिण अफ्रीका। यानी कि दक्षिण अफ्रीका में क्या हुआ था? टेस्ट ट्यूब तकनीकी के द्वारा शेर के शावकों का जन्म हुआ था। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है? नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि डीवीडी का मतलब क्या है? डीवीडी यानी कि डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, इसका मतलब क्या हो गया? डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ठीक है। डीवीडी का मतलब क्या हो गया? Digital versatile disc. ये क्या होती है? ये डीवीडी आपने देखी होगी, ये गोल गोल जो होती है, गोल गोल जो होती है, जो पहले सीडी में डीवीडी में लगाते थे कैसेट, उसे ही डीवीडी कहते हैं, ठीक है। इसका उपयोग हम क्यों करते थे? उपयोग हम क्यों करते थे? इसमें मूवी भरते थे, यानी कि डेटा स्टोरेज के लिए, डेटा के भंडारण या स्टोरेज के लिए इसका उपयोग करते थे डीवीडी का। डीवीडी की फुल फॉर्म पूछे तो क्या बताना है? डिजिटल वर्सेटाइल डिस्क, ठीक है। ये हो जाएगा आपका सी ऑप्शन बिल्कुल राइट आंसर। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। यहाँ से आपका सेक्शन शुरू हो जाता है मैथ का, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेन से कौन सा सेक्शन शुरू हो गया? मैथ का सेक्शन शुरू हो जाता है। इस टाइप का ये क्वेश्चन दिया है, यदि ये समीकरण दी हुई है तो हमें क्या बताना है? एक्स का मान बताना है। अब इसको क्या करते हैं हम, इस वाली इक्वेशन को सही सरल करके लिख लेते हैं। इसमें क्या है, तीन एकम तीन, इसकी इसमें गुणा करके इसको जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, तीन एकम तीन और दो पाँच बटे तीन। आगे क्या है, भाग का चिन्ह है, इसे ऐसे ही उतार लेते हैं अभी, दो बटे सात गुणा में क्या है, यहाँ पे गुणा में क्या है, एक्स बटे सेवन, बराबर में क्या लिखा हुआ है, इसे भी सरल कर लेंगे, चार एकम चार और एक पाँच बटे चार, पाँच बटे चार, ठीक है। उसके बाद गुणा में दो बटे तीन भाग कितना लिखा है, एक बटे छः। अब जो भाग है उसे पलट, भाग को क्या है गुणा में बदल लेते हैं, पाँच बटे तीन लिखा है, इसको भाग में को गुणा में मैं बदलूंगा, गुणा का चिन्ह लगाऊंगा तो ये सात ऊपर चला जाएगा और दो नीचे आ जाएगा, यानी कि ये अपोजिट हो जाते हैं, ठीक है। गुणा को ऐसे ही लिख देंगे एक्स बटे सेवन बराबर में क्या हो जाएगा फाइव बाई फोर।
पाँच बटे चार गुणा दो बटे तीन, फिर बाकी जगह गुणा का चिन्ह लगा देंगे तो इसे भी पलट देंगे, छः ऊपर चला जाएगा, एक कहाँ जाएगा, नीचे, ठीक है, छः ऊपर चला गया, एक आ गया नीचे। अब जो कट रहे हैं उसे काट देते हैं, पाँच से ये सामने वाला पाँच कट जाएगा, ऐसे ही सात से ये नीचे वाला सात कट जाएगा, और ये दो से ऊपर कुछ नहीं बचा ना, तो तीन चौक बारह, छः दूनी बारह, ये भी कट गए। अब बचे नीचे कितने बचे, तीन दूनी छः, ऊपर बचा एक्स, एक्स बटे छः बराबर में कितना बचा एक, तो यहाँ से एक्स बराबर एच सिक्स को इधर ले जाएंगे तो ये कितना हो जाएगा छः, छः क्या हो गया हमारा बिल्कुल सही आंसर, डी ऑप्शन क्या हो गया आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से इस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर लेंगे। नेक्स्ट प्रश्न को देखते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, दो संख्याओं का योगफल और गुणनफल, ठीक है, क्रमशः पाँच और छह दिया हुआ है, तदनुसार उनके वर्गों के व्युत्क्रमों का योगफल आपको बताना है। दो संख्याएं हैं, मान लो x थी एक संख्या और एक थी y, क्या क्या थी, x और y। अब वो कह रहा है कि उनका योगफल क्या दिया हुआ है, x और y का जोड़ कितना दिया है, योगफल पाँच है, योगफल कितना है पाँच, और गुणनफल कितना है एक्स वाई बराबर छः है, ठीक है। अब उसके वर्गों के व्युत्क्रमों का योगफल वो पूछ रहा है, यानी कि x और y के वर्ग, वर्ग करूंगा तो मैं यही तो हो जाएगा, और व्युत्क्रम करूंगा तो एक बटे एक्स स्क्वायर, एक बटे वाई स्क्वायर प्लस पूछ रहा है वो योग इनका बराबर में क्या आएगा, ठीक है, यही तो वो पूछना चाह रहा है, वो पूछना चाह रहा है इसकी वैल्यू, ठीक है। तो इसको हम थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर को एलसीएम ले लेंगे, यहाँ से एक्स कट जाएगा, Y square plus X square, ये आ गया, ये आपकी इक्वेशन आ गई। आपको इसको निकालना है। अब आपको इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू पता होनी चाहिए, तब आप इसको निकाल पाएंगे। हमें इसकी वैल्यू निकालनी है तो मैं इसका स्क्वायर कर दूंगा, यहाँ से एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर हो जाएगा, बराबर में कितना हो जाएगा छत्तीस, छः का स्क्वायर कितना हो गया छत्तीस हो गया, ठीक है। यानी कि इसकी वैल्यू हमें पता चल गई। अब हमें इसकी वैल्यू निकालने के लिए क्या करना है, इसका स्क्वायर करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन मान लो, इसे इसे टू मान लो, ठीक है। वन का हम क्या करेंगे, स्क्वायर करेंगे, तो x plus Y का स्क्वायर बराबर पाँच का स्क्वायर, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा, इसको खोलेंगे तो X square plus Y square plus two X two X Y बराबर में आपका आ जाएगा पच्चीस, ठीक है। यहाँ से हमें वैल्यू किसकी चाहिए, एक्स स्क्वायर प्लस वाई की स्क्वायर की, या Y square plus X square, कुछ भी कर लो एक ही बात होती है, ठीक है। तो यहाँ से हमने क्या किया, X square plus Y square को इधर रख लिया, बराबर में हम क्या लगे पच्चीस में से माइनस टू एक्स वाई को इधर ले जाएंगे टू, और एक्स वाई की वैल्यू आपको पता है, ठीक है, एक्स वाई बराबर कितना है छः दिया हुआ है। अब यहाँ से क्या कर लिया हमने, पच्चीस माइनस के तेरह, ठीक है, सात और पाँच, पच्चीस माइनस के बारह, ठीक है, पच्चीस माइनस के बारह, आठ और पाँच।
आठ और पाँच कितना हो गया आपका तेरह, यहाँ से कितना निकल के आ गया तेरह, ठीक है। तेरह क्या आ गया आपका, X square plus Y square की वैल्यू कितनी आ गई, तेरह आ गई। यहाँ पे आपको पता है कि X square plus Y square की वैल्यू कितनी है तेरह, और X square X square into Y square की वैल्यू कितनी आ गई आपकी छत्तीस यहाँ से, ठीक है। तो यही क्या हो गया इसका, इसका आंसर क्या हो गया ये तेरह बटे छत्तीस, यही तो पूछा था व्युत्क्रमों का योगफल, ठीक है। तो हमारा कौन सा ऑप्शन सही हो जाएगा, ए ऑप्शन क्या हो जाएगा हमारा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसको नोट कर लेंगे, अगले आगे चलते हैं, ठीक है, नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है हमारा कि एक वस्तु के लागत मूल्य और बिक्री मूल्य में दो सौ चालीस रुपए का अंतर है, हम इसे छोड़ देते हैं। दूसरा आगे क्या कह रहा है, तदनुसार उसमें बीस परसेंट का लाभ होता है तो बिक्री मूल्य बताइए। यानी कि जो कॉस्ट प्राइस थी वो कितनी थी, कॉस्ट प्राइस थी हंड्रेड परसेंट, कॉस्ट प्राइस कितनी दी हुई है हंड्रेड परसेंट। अब वो कह रहा है कि हमें उसमें बीस परसेंट का लाभ होता है, अगर मैं बीस परसेंट इसमें प्लस करूं तो ये कितना हो जाएगा एक सौ बीस परसेंट। यानी कि बिक्री जो क्रय मूल्य या क्रय मूल्य उसे कहते हैं जिस पर खरीद कर लाते हैं, जो लगात होती है, और बिक्री मूल्य का मतलब जिस पे हमने बेचा उसे। बिक्री मूल्य कितना हो गया, बिक्री मूल्य कितना हो गया एक सौ बीस परसेंट, बीस परसेंट उसने इसे बढ़ा के रखा। अब वो कह रहा है कि उसे फायदा कितने का हो रहा है बीस परसेंट का, लेकिन प्रश्न में कितना कह रहा है दो सौ चालीस का, यानी कि जो फायदा हो रहा है उसे दो सौ चालीस रुपए का हो रहा है। तो बीस परसेंट के बराबर मैं लिख सकता हूँ दो सौ चालीस, क्योंकि दो सौ चालीस का उसे फायदा हो रहा है, हमारे हिसाब से उसे बीस परसेंट का फायदा हो रहा है, तो हम लिख सकते हैं कि बीस परसेंट बराबर दो सौ चालीस। यहाँ से मैं एक परसेंट की वैल्यू अगर निकाल लूँ दो सौ चालीस और बीस नीचे चला जाएगा, बीस ये कट जाएगा, ये कितना आ गया बारह, ठीक है। एक परसेंट की वैल्यू आपको पता चल गई बारह। वो पूछ क्या रहा है बिक्री मूल्य कितना है, बिक्री मूल्य कितना था आपका एक सौ बीस परसेंट, बिक्री मूल्य कितना था आपका एक सौ बीस परसेंट। एक परसेंट की आपको वैल्यू पता है, एक परसेंट की वैल्यू है बारह, ठीक है। तो यहाँ से कितना हो जाएगा बारह बारी में एक सौ चवालीस और जीरो, ठीक है, चौदह सौ चालीस रुपये क्या हो जाएगा आपका बिक्री मूल्य हो जाएगा, ठीक है। ये परसेंटेज में थी, जब हमें मूल्य निकालना होता है तो मूल्य से गुणा कर देंगे, एक परसेंट का मूल्य था बारह, ठीक है, तो बारह से गुणा कर दी मैंने तो कितना आ गया चौदह सौ चालीस। आपके ऑप्शन दिए हुए हैं ये, ठीक है, चौदह सौ चालीस, चौदह सौ, बारह सौ चालीस और बारह सौ। तो इसमें जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ए ऑप्शन बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है आपका, दो वर्गों के परिमाप दिए हुए हैं। मान लो दो वर्ग, यानी कि जो दो वर्ग क्या होते हैं? जिनकी चारों भुजाएं समान होती हैं, ठीक है। दो वर्ग हैं ऐसे, दो वर्गों की परिमाप दिए हुए हैं, तदनुसार ऐसे तीसरे वर्ग का परिमाप पूछ रहा है वो। एक तीसरा भी वर्ग है, ठीक है, एक तीसरा भी वर्ग है, उसका वो क्या पूछ रहा है? परिमाप पूछ रहा है, जिसका क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के अंतर के बराबर है। ये चीज बाद में पढ़ते हैं, पहले क्या करते हैं हम, पहले इन दोनों का परिमाप निकाल लेते हैं। इस, इन दोनों का परिमाप कितना कितना है? इसका अड़सठ है और इसका कितना है? साठ। अब परिमाप बराबर आपको पता होगा कि चार गुणा भुजा होता है, चार गुणा भुजा बराबर क्या होता है? परिमाप होता है, ठीक है। ऐसे ही चार गुणा भुजा बराबर क्या होगा आपका? परिमाप हो जाएगा। इसकी भुजा मैं मान लेता हूं ए वन और इसकी मान लेते हैं हम ए टू, यानी कि चार गुणा ए वन बराबर कितना आ गया आपका? अड़सठ। ऐसे ही चार गुणा ए टू बराबर आपका आ गया साठ। ये दोनों चीज़ आ गई। यहाँ से हम चार से इसको काट देंगे तो ये सत्रह बार जाएगा, यानी कि ए वन बराबर सत्रह हो गया। ऐसे ही ए टू बराबर अगर मैं यहाँ से निकालूंगा तो चार पंद्रह जाएगा, तो ए टू बराबर हमारा हो गया यहाँ से पंद्रह, ठीक है। ए वन ए टू हमें दोनों के पता चल गए। अब वो कह रहा है ऐसे तीसरे वर्ग का परिमाप ज्ञात करना है। तीसरा ऐसा वर्ग है जिन जिनका क्षेत्रफल, जिसका जो क्षेत्रफल है वो इन दोनों वर्गों के उक्त का मतलब इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों के अंतर, यानी कि इन दोनों वर्गों का मुझे क्या निकालना है? क्षेत्रफल। क्षेत्रफल क्या होता है? भुजा का स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा? दो सौ नवासी। ऐसे ही ए टू का हो जाएगा पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, ठीक है, दो सौ पच्चीस हो जाएगा, इसका हो गया दो सौ नवासी। यानी कि अब वो क्या कह रहा है कि जिसका क्षेत्रफल उक्त दोनों वर्गों, इन दोनों वर्गों के क्षेत्रफल के अंतर, इन दोनों का मुझे क्या चाहिए? अंतर। ए वन का स्क्वायर माइनस ए टू का स्क्वायर बराबर उसका क्या है? जिसका क्षेत्रफल, तीसरे वाला जो वर्ग है इसका क्षेत्रफल इन दोनों वर्गों के अंतर के बराबर है, यही तो वो कहना चाह रहा है। तो ए वन बराबर दो सौ नवासी माइनस दो सौ पच्चीस, ठीक है, बराबर ए थ्री का स्क्वायर, यानी कि तीसरे वाले वर्ग का क्षेत्रफल। तीसरे वाले वर्ग का क्षेत्रफल यहाँ से इन दोनों का अंतर कितना निकल के आएगा? चौसठ बराबर ए थ्री का स्क्वायर, यानी कि जो तीसरा वर्ग है उसका क्षेत्रफल कितना आ गया? चौसठ। लेकिन वो पूछ क्या रहा है? उसका परिमाप। हमें चाहिए क्या? चार गुणा भुजा, परिमाप ही तो चाहिए, इसका परिमाप हमें चाहिए चार गुणा ए थ्री हमें ज्ञात करना है। हमें पता है ए थ्री का स्क्वायर चौंसठ है, तो हाँ यहाँ से यहाँ से ए थ्री बराबर निकाल लूंगा मैं, अंडर रूट चौंसठ हो जाएगा। ए थ्री बराबर यहाँ से आठ आ गया, ए थ्री बराबर आठ आ गया। यहाँ पे मैंने चार गुणा आठ लिख दिया तो ये कितना हो गया? बत्तीस, ठीक है, चार गुणा आठ लिख दिया तो ये कितना हो गया? बत्तीस, ठीक है। तो सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका? बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। इसे नोट कर लेंगे।
इसे नोट करना चाहे नोट कर लेंगे, स्क्रीनशॉट लेना चाहे स्क्रीनशॉट ले लेंगे, ठीक है। प्रत्येक क्वेश्चन को आपको क्या करना है, सॉल्व करने की कोशिश कर, करनी है पहले, और उस प्रश्न को जो है आंसर देने की भी कोशिश करनी है, और प्रत्येक प्रश्न को जो भी आपको नहीं आता है उसको आप नोट डाउन करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा प्रश्न है ये क्या कह रहा है, एक हज़ार रुपये है उस पर चालीस परसेंट की एक छूट दी है और दूसरी दी है तीस परसेंट और दस परसेंट की क्रमानुसार। यानी कि एक बार तो एक हज़ार रुपये पे वो कितनी छूट दे रहा है, चालीस परसेंट की, और एक बार कितनी दे रहा है, तीस परसेंट और दस परसेंट की, तीस परसेंट की और दस परसेंट की। आपको पता है जब क्रमागत छूट दी जाती है, क्रमागत जो छूट दी जाती है तो एक बार जो छूट दी है उसके बाद दूसरी छूट दी है, ठीक है। यानी कि हुआ क्या है, इसमें क्या है, पहली बार इसमें इसका निकाल लेते हैं, चालीस परसेंट छूट हो गई आपकी कितनी, चार सौ रुपये। एक हज़ार का चालीस परसेंट अगर मैं निकालूंगा तो ये हो जाएगा दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, चार सौ रुपये यहाँ से निकल आ गया, निकल के आ गया, ठीक है, चार सौ रुपये हो गई। पहली बार तो छूट हो गई आपकी चार सौ रुपये। दूसरी बार अगर वो पूछे छूट कितनी है, पहले तीस परसेंट छूट दी एक हज़ार पे, तीस परसेंट आपकी छूट दी, तीस परसेंट उसने रुपए कम कर दिए, कितने रुपए उसने कम कर दिए, तीन सौ रुपये। अब सात सौ रुपये ही तो बचे, सात सौ रुपये की आपको चीज़ लेनी है, सात सौ रुपये ही तो बचे। मान लो एक हज़ार की चीज़ थी, उसने तीन सौ रुपये कम कर दिए, सात सौ रुपये की चीज़ बची। अब वो क्या कह रहा है, दस परसेंट और छूट दे रहा है, यानी कि सात जो सात सौ पे बचे उस पर भी दस परसेंट की और छूट दी उसने, ठीक है। तो ये सत्तर रुपये की और छूट दी, यानी कि उसने टोटल छूट यहाँ पे कितनी दी है, तीन सौ सत्तर की, यहाँ पे कितनी दी थी, चार सौ की। अंतर को इसने यही तो पूछा है, तीस परसेंट और दस परसेंट की छूट का अंतर क्या है, चालीस परसेंट और तीस परसेंट और दस परसेंट की छूट का अंतर आपको पता है। चार सौ में से तीन सौ सत्तर घटाएंगे तो कितना आएगा, तीस, तीस ही तो आ गया इसका सही आंसर। सही आंसर क्या आ गया, तीस हो गया। एक और तरीका है इसको, जब दो सक्सेसिव दी हुई, मतलब एक बार एक ही साथ में दो लगाई जा रही हो, एक ही वैल्यू पर दो परसेंटेज लगाई जा रही हो, तो आपको क्या करना है, आपको एक फार्मूला है x plus y plus x y upon hundred, ठीक है। ये एक फार्मूला है आपका, एक फार्मूला है कि x plus y x y upon hundred, यानी कि पहली वैल्यू जो थी, पहली छूट क्या थी, तीस परसेंट, तो माइनस तीस परसेंट लिख देंगे हम, क्योंकि ये छूट है। ऐसे ही दूसरी कितनी थी, माइनस के दस परसेंट, ठीक है। यहाँ पे एक्स वाई यानी कि माइनस के तीस और माइनस के दस कितना हो जाएगा, प्लस के तीस गुणा दस हो जाएगा, बटे में क्या है हंड्रेड, नीचे सौ लिख देंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल हो गए, ये माइनस के चालीस परसेंट यानी कि चालीस परसेंट छूट प्लस के तीन परसेंट, ठीक है, यानी कि ये हो जाएगा माइनस के सैंतीस परसेंट, यानी कि छूट जितनी कितनी हो गई सैंतीस परसेंट, ये टोटल छूट कितनी हो गई आपकी सैंतीस परसेंट, और ये कितनी थी चालीस परसेंट, चालीस परसेंट छूट और सैंतीस परसेंट छूट का अंतर अगर निकालेंगे तो हम कितना परसेंट आ जाएगा तीन परसेंट छूट। अब हम इसका डायरेक्ट तीन परसेंट निकाल देंगे तो वो कितना आएगा तीस रुपये, ठीक है। ये तरीका भी इसका क्या है हो जाएगा, आपको जो अच्छा लगे आप उससे कर सकते हैं, ठीक है। अगर समझ में ना आया हो तो वीडियो को एक बार पीछे ले जाकर जो है देख सकते हैं। इसका सॉल्यूशन आप नोट डाउन करना चाहें तो नोट डाउन कर लें, स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो स्क्रीनशॉट ले लें। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम चलते हैं। अगला प्रश्न क्या कह रहा है कि तीन जो है पी क्यू आर कोई है तीन लोग, उनके वेतनों का अनुपात दिया हुआ है आपको। क्या दिया हुआ है? वेतनों का अनुपात दिया हुआ है। कितना? तीन चार पाँच, ठीक है, तीन अनुपात चार अनुपात पाँच अनुपात में दिया हुआ है और उनमें दस परसेंट पंद्रह परसेंट बीस परसेंट की वृद्धि की जाती है। उनके वेतनों का अनुपात ज्ञात करना है आपको। मतलब क्या था, तीन लोग थे, उनके वेतनों का अनुपात दिया हुआ था, उसमें वृद्धि कर दी इनने, उसमें क्या कर दिया, वृद्धि कर दी। अब वृद्धि के बाद पूछ रहे हैं कि ये वृद्धि होने के बाद उनका अनुपात नया वाला क्या बनेगा। हमें क्या करना है, P अनुपात Q अनुपात R ऐसे लिख लेते हैं। कितना कितना था, तीन अनुपात चार अनुपात पाँच, यही तो था। अब मैं क्या करता हूँ, इस अनुपात में सौ की गुणा कर लेता हूँ, क्योंकि अनुपात में कितने की भी गुणा करो भाग करो कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो मैंने क्या किया, सौ की गुणा कर ली अपनी गुणा भाग सरल करने के लिए, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, इस पर हम लगाएंगे कि कितनी परसेंट वृद्धि हुई। अब उनमें क्रमशः दस परसेंट की वृद्धि होती है, इस पर दस परसेंट की, इस पर कितनी वृद्धि हुई पंद्रह परसेंट की, और इस पर कितनी वृद्धि होती है बीस परसेंट की, ठीक है। अब इसका आपको क्या करना है, दस परसेंट निकालना है, जो कि कितना आएगा तीस रुपये। ऐसे ही इसका पंद्रह परसेंट जब निकालोगे तो इसका आएगा साठ, और ऐसे ही इसका बीस परसेंट आप निकालोगे तो ये आएगा सौ रुपये, ठीक है। यानी अब वो कह रहा है कि इतने परसेंट की वृद्धि की जाती है, यानी कि इनको बढ़ जाते हैं इतने इतने, तीस रुपये पे तीस रुपये, तीन सौ पे तीस रुपये बढ़ जाएंगे तो तीन सौ तीस हो जाएंगे, ऐसे ही ये चार सौ साठ हो जाएंगे। इसका अनुपात बताना है अब, ये छः सौ हो जाएंगे। हमें यही तो अनुपात बताना था, हमें क्या करना था, यही वाला तो अनुपात बताना था। अब इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व कर लेंगे, जो कट जाएगा उसे काट देते हैं, ठीक है। ये इतना ही कटेगा, तीस तैतीस अनुपात छियालीस अनुपात साठ, ये इतना ही कटेगा, ठीक है। ये इतना कट गया, यही हमारा क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा। तो इसमें कौन सा देख लेते हैं, तैतीस अनुपात छियालीस अनुपात साठ, यही तो हो रहा है, ठीक है। सी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं।
अगला प्रश्न हमारा क्या कह रहा है कि 425 तीन वर्ष में चार सौ छिहत्तर रुपये हो जाते हैं, तो साधारण ब्याज की दर क्या है? वो परसेंटेज पूछ रहा है कि किस परसेंटेज पर चार सौ पच्चीस रुपये चार सौ छिहत्तर रुपये हो गए। अब आपको इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना है, हम क्या करते हैं, चार सौ पच्चीस रुपये आपके थे, प्रिंसिपल अमाउंट कितना था चार सौ पच्चीस, चार सौ पच्चीस रुपये आपके थे, हो कितने गए तीन वर्ष में, तीन वर्ष में चार सौ छिहत्तर, यही तो है, ठीक है। अब आप हम क्या करेंगे, इन दोनों का डिफरेंस देख लेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि तीन वर्ष में कितना ब्याज मिला था। तीन वर्ष का हमें ब्याज निकालना है तो हम क्या करेंगे, चार सौ छिहत्तर से चार सौ पच्चीस को घटा देंगे। छः में से पाँच गया एक बचा, सात में से दो गए पाँच बचे, ठीक है, चार में से चार गए जीरो, यानी कि तीन वर्ष में इक्यावन रुपये आपको मिले थे, ठीक है। तीन वर्ष में इक्यावन रुपये मिले तो तीन वर्ष में इक्यावन, एक वर्ष में तीन को मैं नीचे ले जाऊंगा, इक्यावन बटे तीन कर दूंगा तो ये पता चल जाएगा कि सत्रह रुपये जो थे एक वर्ष में मिले थे, कितने रुपए पे, चार सौ पच्चीस रुपये पे। तो चार सौ पच्चीस रुपये पे एक वर्ष में कितना मिल रहा है, सत्रह रुपये, और गुणा मैं सौ से कर देता हूँ, ठीक है। यही तो होता है, जितना प्रॉफिट हो रहा है यानी कि जितना ब्याज मिल रहा है उसे ऊपर लिखेंगे और जो मूलधन है उसे नीचे रखेंगे, गुणा सौ से कर देंगे तो हमें परसेंटेज पता चल जाएगी, ठीक है। तो इसे काट देते हैं, सत्रह दूनी चौंतीस, छत्तीस, छः दो आठ, सत्रह पंजे पिचासी, ठीक है। ये पच्चीस आ गया, पच्चीस चौका सौ, यानी कि वो चार परसेंट ब्याज जो था उसे मिल रहा था। उसे कितना ब्याज मिल रहा था, चार परसेंट ब्याज मिल रहा था। सेकेंड तरीका हमें इस क्वेश्चन का करने का क्या है, आपको पता है चार सौ पच्चीस रुपये चार सौ छिहत्तर रुपये हो जाते हैं, तो कितना ब्याज मिल रहा था, इक्यावन रुपये। आपको पता है एक फार्मूला I बराबर principal amount into rate into time upon hundred, यानी कि ब्याज बराबर मूलधन गुणा दर गुणा समय बटे सौ, यही तो है। अब इसमें हमें क्या करना है, आई बराबर क्या लिख लेंगे, तीन वर्ष, सॉरी I बराबर मतलब ब्याज, आई का मतलब ब्याज, ब्याज कितना मिला था उसे, हमने अभी निकाला था ब्याज कितना था तीन वर्ष में, इक्यावन, ठीक है। प्रिंसिपल अमाउंट यानी कि रुपए उसने दिए कितने थे, चार सौ पच्चीस। रेट परसेंट आपसे पूछी है, यानी कि दर आपसे पूछी है, तो इसे हम आर ही लिखा लिखा रहने देंगे। टाइम आपको पता है तीन वर्ष था, बटे में कितना हो गया सौ, ठीक है, बटे में कितना आ गया सौ। अभी आपने काटा था सत्रह दूनी सत्रह तिया इक्यावन, ठीक है, सत्रह तिया इक्यावन और सत्रह दूनी चौंतीस, ठीक है, और ये हो गया सत्रह पंजे पिचासी, पच्चीस यहाँ हो गया, तीन इधर आ गया, तीन से ये तीन कट जाएगा, ठीक है, पच्चीस से ये चार बार चला जाएगा। ऐसे ही आर बटे चार बराबर आपका यहाँ से आ गया वन, इधर क्या बचा वन, तो यहाँ से रेट परसेंट आपकी कितनी हो गई, रेट परसेंट चार, ठीक है। ये तरीका भी क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही आंसर आ जाएगा इससे भी। तो चार परसेंट कौन सा ऑप्शन आपका, डी ऑप्शन बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न आपका क्या कह रहा है, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि ए, राम ने एक मेज को क्या है डेढ़ सौ रुपये में खरीदा और एक सौ साठ रुपये में बेच दी। मैंने इस तरीके के क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने के लिए बताया था, पहले प्रैक्टिस सेट में बताया था कि जब भी वृद्धि हो, जब भी वृद्धि हो तो आप क्या करेंगे, जब भी आपको प्रॉफिट हो रहा है तो लाभ परसेंट निकालने के लिए, लाभ या हानि परसेंट भी आपको निकालना पड़े तो यही फार्मूला है, ठीक है। आपको क्या करना है, लाभ जो हो रहा है अथवा जो हानि हो रही है उसे रखेंगे आप ऊपर, बटे में क्या रखेंगे आप, लागत मूल्य, यानी कि जितना आपका खर्च हुआ। इसका खर्च कितने रुपए हुआ था, एक मेज डेढ़ सौ रुपये में उसने खरीदी थी, खर्च उसके कितने हुए थे डेढ़ सौ, गुणा आप कर देंगे सौ से, ठीक है, गुणा किससे कर देंगे, सौ से आप गुणा कर देंगे, दिखाई दे रहा होगा। तो लाभ या हानि, अभी हमें क्या निकालना है, लाभ प्रतिशत, लाभ प्रतिशत निकालना है तो ऊपर क्या लिखना है हमें, लाभ। तो दस रुपये का लाभ हुआ, क्योंकि डेढ़ सौ रुपये की चीज़ एक सौ साठ में बेच दी तो दस रुपये को उसे प्रॉफिट हुआ, लागत उसकी कितनी थी डेढ़ सौ रुपये, गुणा हम किससे कर देंगे सौ रुपये से, तो हमारा क्या निकल आएगा सौ बटे पंद्रह, ठीक है, यही तो निकल के आ जाएगा, सौ बटे पंद्रह हो जाएगा। इसे किससे काटेंगे, पाँच तिया पंद्रह, पाँच दूनी दस, यानी कि बीस बटे तीन प्रतिशत आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन जो हो गया आपका बिल्कुल राइट आंसर हो गया, ठीक है, सी ऑप्शन आपका क्या हो गया, बिल्कुल राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। अगला प्रश्न जो है वो क्या कह रहा है कि इस वह सबसे बड़ी संख्या कौन सी है जो 627 और 760 को पूर्णतः विभाजित कर दे। आपको चार ऑप्शन दिए हुए हैं, इन चार में से आपको बताना है कि ऐसी कौन सी संख्या है, ऐसी कौन सी संख्या है, सबसे बड़ी संख्या ऐसी कौन सी है जो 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 है 627 और 760 को डिवाइड कर दे। तो आपको पता है कि हम पहले ऑप्शन से इसे करते हैं, ऑप्शन से करेंगे तो आपको पता है 18 के फैक्टर कितने होते हैं, 9 और 2। अब एक चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि 9 और 2 से जो संख्या कटेगी वही 18 से कटेगी। क्या है, 9 और 2 से कटेगी वही 18 से कटेगी। और 9 से कटने के लिए उसके अंकों का, संख्या के अंकों का जो योग होना चाहिए वो कितने से कटना चाहिए, 9 से कटना चाहिए। हम देख लेते हैं अगर इसके संख्या के योगों का अंक, योगों का जो योग जो आएगा वो अगर 9 से कट जाएगा तो हमारी वो संख्या जो है 18 से अभी डिवाइड हो जाएगी। अब 9 से कटने के लिए इसको कितना होना चाहिए, 9 का गुणज होना चाहिए, 9 से कटनी चाहिए इसके संख्या के योग, यानी कि 7 और 2 9 और 6 15, 15 को 9 से कटना चाहिए, लेकिन 9 15 से 9 नहीं कट, 9 से 15 नहीं कटेगा। तो हमें क्या करना है, ये वाला जो ऑप्शन हो जाएगा 18 जो ऑप्शन हो जाएगा वो बिल्कुल गलत हो जाएगा, यानी कि 18 से वो संख्या नहीं कटेगी। और जब 18 से नहीं कटेगी तो क्या है, 18 से अब ये नहीं कट रही है तो ये कट भी जाए तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि वैसे सबसे बड़ी संख्या आपको बतानी है जो इन दोनों को पूर्णतः विभाजित कर दे। ये इसको ही विभाजित नहीं कर रही तो इसको क्या विभाजित करेगी, ठीक है। तो हमें नेक्स्ट ऑप्शन अब चेक करते हैं कि 19 दिया हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन क्या है आपका 19, 19 से काट के देखते हैं क्योंकि 19 का कोई फैक्टर हम कर नहीं सकते।
ठीक है, तो सीधे उन्नीस से काटते हैं, उन्नीस दूनी अड़तीस, उन्नीस तिया सत्तावन, ठीक है, उन्नीस तिया सत्तावन। अब कितना बचा, पाँच बचा, उन्नीस तिया सत्तावन, तैतीस बार चला गया, उन्नीस चौक छिहत्तर, ये भी संख्या क्या है, उन्नीस से कट गई, तो उन्नीस क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, उन्नीस आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अब इक्कीस को अगर चेक करना चाहें आप, तो अगर सात तिया इक्कीस से, सात से और तीन से जो संख्या कटेगी वही किससे कटेगी, इक्कीस से कटेगी। तो ये संख्या क्या है, तीन से ही नहीं कट रही है, ये संख्या तीन से नहीं कट रही है, तो ये ऑप्शन भी आपका गलत हो जाएगा। ठीक है, सत्रह छोटी होगी, सबसे बड़ी संख्या वो पूछ रहा है उन्नीस से, उन्नीस से छोटी है सत्रह, तो अगर इससे कट भी जाएगा तब भी हमारा आंसर नहीं होगा, क्योंकि उसने पूछा है सबसे बड़ी संख्या इन चार ऑप्शन में से कौन सी है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम चलते हैं। यहाँ से आपका भी आ गया क्या, यहाँ से आपका आ गया रीजनिंग वाला पोर्शन। ठीक है, रीजनिंग वाला आपका यहाँ से पोर्शन आ जाता है। तो इस टाइप के क्वेश्चन को दिया हुआ है कि असंगत का पता लगा है। असंगत का मतलब होता है एक ऑप्शन ऐसा होगा इनमें से जो तीनों से अलग होगा, अलग बिल्कुल। जैसे आपकी क्लास में चार लोग हों तो उसमें से एक बिल्कुल अलग होता है, उसी टाइप से इसमें जो है तीन ऑप्शन एक समान होंगे और एक बिल्कुल अलग होगा। ठीक है, तो इसमें वही देखना है कि हमें अलग वाला ऑप्शन कौन सा है। अब हम देखते हैं कि तांबा जो है इसमें दिया क्या क्या है, तांबा, टिन, पीतल और जस्ता। तो आपको पता होगा कि तांबा, टिन, जस्ता क्या होता है, एक धातु होती है। लेकिन पीतल क्या होती है, पीतल एक अधातु है। पीतल क्या है, अधातु। और ये किससे मिली हुई होती है, तांबा और जिंक। किससे, तांबा और जिंक से ये मिलकर बनी हुई होती है। ठीक है, तो ये पीतल क्या हो जाएगी, अधातु हो जाएगी। तो यही क्या हो गया हमारा अलग, क्योंकि ये तीनों धातु है, वो अधातु है। ठीक है, तो डी बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट ऑप्शन हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है हमारा निम्न विकल्पों में से संबंधित शब्द चुनना है आपको। जो माता की हत्या करता है उसे क्या कहते हैं, मातृ हत्या। ठीक है, और ऐसे ही मानव की हत्या को क्या कहेंगे, मानव हत्या। ठीक है, तो इसका ऑप्शन नंबर एक ए क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बहुत ही सरल सवाल था आपका ये। इस टाइप के जब क्वेश्चन दिए हुए हों तो आपको क्या करना होता है, इस टाइप के क्वेश्चन में हमें ये वाली संख्या लेके आनी है, यहाँ पर क्या आएगा, यहाँ पर क्या आएगा। ठीक है, तो हमें क्या करना है, इसका रिलेशन बना के देखना है। इसमें आपको देखना है कि इसमें सबसे बड़ी संख्या कौन है इन तीनों में, हमें पता है एक सौ बयालीस है, यानी कि इन दोनों का उपयोग करके हमें एक सौ बयालीस लेके आनी है। अगर मैं इन दोनों की गुणा करूं तो क्या एक सौ बयालीस आ जाएगा? इन दोनों की अगर मैं गुणा करूं तो क्या एक सौ बयालीस आ जाएगा? आप कहेंगे नहीं। अगर मैं इन दोनों को जोड़ता हूं तो कितना आएगा, जोड़ के देख लेते हैं, एक सौ तेरह एक सौ तेरह प्लस उनतीस और तीन बारह के दो हासिल लगे एक तीन एक तीन और एक चार, एक सौ बयालीस, यानी कि एक सौ बयालीस क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही हो जाएगा इन दोनों को जोड़ने पर। अब अगर इन दोनों को जोड़ने पर छियानवे हमारा आ जाता है तो ये हमारी तकनीकी क्या है, इसमें भी यही वाली जो है तरीका हम लगा देंगे। तो सात और नौ कितना हो जाएगा आपका, सात और नौ कितना हो जाएगा सोलह, छः हासिल लगा एक तीन और छः कितना हो गया नौ, यानी कि छियानवे क्या हो गया आपका, बिल्कुल सही आंसर। ऐसे ही इन दोनों को आप जोड़ दें, सात और एक आठ, पाँच और दो सात, अठहत्तर क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ऑप्शन में अगर अठहत्तर दिया हुआ है तो अठहत्तर आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। अगर ऑप्शन में अठहत्तर नहीं दिया हुआ होता तो हमें क्या करना था, तो हमें दूसरे तरीके से इसका आंसर फाइंड करना था, ठीक है। अगर ऑप्शन में आपको ऑप्शन में आपके तरीके से लाया गया उत्तर ना मिले तो आपको दूसरा तरीका लगाना होता है इस टाइप के क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, नेक्स्ट कह रहा है कि यदि एक विशिष्ट कूट भाषा में इसको no N O I T C E L E S, इसको क्या लिखा है, सिलेक्शन लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसको हम किस तरीके से लिख सकते हैं, तो आप इसको नोटिस करेंगे, नोटिस को नोटिस को आप नोटिस करो, एन ओ I T, ठीक है, इधर के कहीं दिया हुआ है इसे एन ओ I T, ठीक है। ये क्या कर रहे हैं, इधर से हम चल रहे हैं और वो उधर से इसी स्पेलिंग को लिख दिया है उन्होंने, यानी कि इसको क्या करा है, पलट के इसको लिख दिया है। तो हमें इसको क्या करना है, पलट के लिख देना है, ठीक है। तो आई से शुरू करते हैं, आई फिर एन फिर डी फिर आई फिर ए। ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा इंडिया, भारत, ठीक है। तो बी ऑप्शन क्या हो गया आपका, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है हमारा तेईस नंबर क्वेश्चन जो है वो कह रहा है कि ए बी सी डी एक कैरम खेल रहे हैं। ए बी सी डी क्या कर रहे हैं, एक कैरम खेल रहे हैं। सी डी के बाईं ओर है, सी की तरह डी के बाईं ओर, ठीक है, इसको अभी छोड़ देते हैं। बाईं ओर बैठा है तथा उसका मुंह दक्षिण की ओर है। मान लो ये एक कैरम है, चार लोग बैठ के खेल रहे हैं, ठीक है। अब देखो जब वो दिशा दे, ठीक है, दिशा अगर प्रश्न में दी हुई है तो आपको ऐसे करके बनाना है। इधर आपको उत्तर रखना है, इधर दक्षिण, इधर पूरब, इधर पश्चिम, क्या रखना है, इधर पूरब इधर पश्चिम, ठीक है। ये ऐसे करके आपको रख लेना है। अब वो कह रहा है कि आपको एक की दिशा दी है, एक की दिशा दी हुई है, इसका मतलब एक व्यक्ति की आपको डायरेक्शन पता चल गई। दक्षिण की ओर मुंह करके बैठा है कौन, सी। जब आपको सी के बाद कोमा दिया हुआ हो, उसके आगे जो भी लिखा है वो किसके बारे में होगा, सी के बारे में होगा। तो इसने क्या लिखा है, तथा उसका मुंह दक्षिण की ओर है। किसका मुंह, सी का मुंह। तो सी का मुंह हमने दक्षिण की ओर करना है। दक्षिण किधर है, नीचे की तरफ। मुंह इधर को करके बैठा है तो बैठा कहाँ होगा, यहाँ पे ही तो बैठा होगा, तभी तो नीचे की तरफ मुंह करके बैठा होगा, ठीक है। अब आपको पता चल गया सी इधर बैठा है, उसका मुंह दक्षिण की ओर है, डी के बाईं ओर बैठा है। अब मैं इधर डी को बिठा दूं तो डी का दाईं ओर, ये क्या है, बाईं, दाईं ओर, ठीक है, दायां का मतलब सीधा, ठीक है, और बायां का मतलब उल्टा। अब उल्टे हाथ की तरफ कौन बैठा होना चाहिए, सी बैठा होना चाहिए। उल्टा हाथ इधर होगा तो डी को क्या बैठा लेंगे, इधर बैठा लेंगे। डी को बैठे, डी को बैठा दिया। अब कह रहा है, अब इसे पढ़ते हैं हम, सी ए और सी क्या है, पार्टनर है, और बी और डी भी क्या है, पार्टनर है। अब आपको पता है कि ए और सी पार्टनर है, तो सी के सामने कौन बैठेगा, ए, क्योंकि पार्टनर को हम सामने बैठाते हैं, ठीक है, सी के सामने ए, ऐसे ही डी के सामने बी। अब वो पूछ रहा है, वो हम जवाब देंगे। वो क्या कह रहा है, ए का मुंह किस दिशा में होगा, ए का मुंह किस दिशा में होगा। ए किधर बैठा है, इधर, मुंह किधर को बैठे करा होगा, इधर को, तो इधर क्या है आपकी दिशा, उत्तर। आंसर क्या हो जाएगा आपका, उत्तर। ए का उत्तर क्या हो जाएगा, उत्तर, ठीक है, ए का उत्तर हो जाएगा आपका उत्तर। तो ये ऑप्शन ए क्या हो गया आपका, बिल्कुल राइट आंसर हो गया। नेक्स्ट प्रश्न की ओर हम चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है आपका कि पी क्यू का भाई है, पी क्यू का भाई है, आर पी की माँ है, एस आर का पिता है, यदि टी क्यू का पुत्र है तो क्यू एस से किस प्रकार संबंधित है, क्यू एस से किस प्रकार संबंधित है। टी के बारे में कुछ पूछा ही नहीं है, ठीक है, टी क्यू का पुत्र है तो क्यू एस से किस प्रकार संबंधित है। इस प्रकार के क्वेश्चन को जब आप करते हैं तो आपको क्या करना है, आपको रिलेशन जो है अपने घर के अनुसार ही उसमें लगा के देखने हैं, ठीक है, अपने माइंड में उसको बनाना है। इसको जो है हम करने के लिए एक तरीका मैं आपको ये बताता हूँ कि इसमें जैसे जैसे लिखा है, ठीक है, क्या लिखा है, पी क्यू का भाई है। अगर जैसे जेंडर का गैप आ रहा है, जैसे आपके पिताजी आ रहे हैं तो वो एक जेंडर का गैप हो गया, पिताजी के पिताजी आ गए तो क्या हो गया, एक और जेंडर का गैप हो गया, दो जेंडर का गैप हो गया। तो जेंडर के गैप को यानी कि जो ऊपर वाले हैं उनको ऊपर लिखेंगे, और जैसे आपके बच्चे हैं उनके बच्चे हैं तो उन्हें क्या करेंगे, नीचे लिखेंगे। ऐसे ही मान लेते हैं यहाँ पे क्या दिखा दिया है, पी क्या है, क्यू का भाई है। ये क्या है, जो जो मेल होगा उसके आगे आप प्लस का चिन्ह लगा देंगे, माइन इसका, इस पर किसका है, क्यू पर जीरो का लगा देंगे, क्योंकि क्यू का भाई है। अब क्यू तो लड़की भी हो सकती है, लड़का भी हो सकता है, तो क्यू का भाई कौन है, पी। पी का हमें क्लियर है कि पी लड़का ही होगा क्योंकि वो भाई है। अब आगे की लाइन पढ़ लेते हैं। आगे क्या कह रहा है, आर पी की माँ है, पी की माँ कौन हो जाएगी, माँ को ऊपर रखेंगे क्योंकि एक जेंडर का गैप हो गया, कौन हो जाएगी, आ, आर, और आर के ऊपर निगेटिव लिखेंगे क्योंकि क्या है, आर महिला है, ठीक है, तो आर महिला है यानी कि आर के ऊपर निगेटिव का चिन्ह, आर क्या है, इसकी माँ हो गई। अब ये इससे ऊपर है, या तो इसके पापा होंगे या माँ, माँ होंगी, दो ही ऑप्शन हो सकते हैं, ठीक है, तो माइनस है तो माँ हो गई। अब एस आर का पिता है, आर के पिताजी कौन हो गए, एस, इनको पॉजिटिव करेंगे तो आर के ये पिता होंगे, ठीक है, हंड्रेड परसेंट, क्योंकि प्लस लगा दिया है मैंने, ठीक है। तो आर क्या है, एस आर के पिताजी हैं। यदि टी क्यू का पुत्र है, क्यू का पुत्र कौन है, टी। अभी भी हमें क्लियर नहीं है कि टी महिला है या पुरुष है, ठीक है। अब क्यू एस से किस प्रकार संबंधित है, क्यू एस से किस प्रकार संबंधित है, ये यहाँ पर आपको बताना है। हम कैसे बता सकते हैं? अब मान लो दो ये भाई बहन है, कौन है दो, मिट गया, दोबारा से बनाते हैं। पी था, क्यू था, पी पॉजिटिव, पी का पिता, पी के पिता कौन है, पी की माँ, पी की माँ आर है और आर के पिता एस है और यहाँ पे क्यू है, इसके ऊपर जीरो था, ठीक है। अब आपको पता है कि ये दो भाई बहन है, इनकी माता, भाई बहन जो है इनकी माता है ना, यहाँ तक ठीक है, ये इन दोनों की माँ होंगी, इन दोनों की माँ के पिताजी, इन दोनों की माँ के पिताजी इनके क्या हुए, नाना, ठीक है, ये क्या हुए, नाना हुए। तो नाना के ये ये कौन होगा, क्यू पूछा है आपसे, नाना का क्यू से क्या रिलेशन होगा, तो या तो ये नाती होगा अगर लड़का हुआ तो, या नातिन होगी अगर लड़की हुई तो। तो ठीक है, डी ऑप्शन क्या कह रहा है आपका, डी ऑप्शन भी तो यही कह रहा है, या तो नाती या नातिन, ठीक है। तो आपका क्यू ऐसे किस प्रकार संबंधित हो जाएगा, नाती या नातिन। टी क्यू का पुत्र था, लेकिन इसका प्रश्न में इसका कोई मतलब है नहीं, ठीक है, तो इसको आप छोड़ भी सकते हैं। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है हमारा चौबीस नंबर, पच्चीस नंबर प्रश्न आपका क्या कह रहा है, एक व्यक्ति पूर्व की ओर जा रहा है, एक अब फिर से वही डायरेक्शन वाला साइन बना लेते हैं हम, ये आपका उत्तर, ये आपका दक्षिण, ये आपका पूरब, ये आपका पश्चिम, यही तो यही तो है। एक व्यक्ति चला पूरब की ओर, पूरब किधर है इसमें, इधर, किधर चला, इधर, कितना चला, पाँच किलोमीटर, ठीक है। फिर वह दाईं ओर मुड़कर चार किलोमीटर चलता है। अब मैं इधर जा रहा हूँ पूरब, मेरा दायां किधर होगा, यही तो होगा, दायां का मतलब सीधा, ठीक है, सीधा हाथ किधर होगा, इधर, तो ये इधर ही तो मिलेगा। इधर कितना हो, कौन सा हो गया इसका, बायां, इधर हो गया बायां, इधर हो गया दायां, तो ये किधर मुड़ा, इधर, इधर मुड़ा, और कितना चला, चार किलोमीटर चला, ठीक है। अब फिर वह बाईं ओर मुड़ता, अभी किधर जा रहा है, दक्षिण की ओर, लेकिन इधर को मुंह है, अगर इधर को मुंह है अब, ठीक है, अब किधर मुड़ रहा है वो, अब मुड़ रहा है वो बाईं ओर, दायां इधर है मेरा, बायां इधर है, ठीक है, तो मुड़ना किधर है मुझे, इधर, बायां और इधर हो गया, ठीक है, इधर वो अब चलने लगा, कितना, पाँच किलोमीटर चला, कितना चला, पाँच किलोमीटर चलता है। अब वह किस दिशा की ओर चल रहा है, यही तो बताना है आपको। इधर कौन सी दिशा है, पूरब ही तो है, ये जाएगा किधर, पूरब की ओर। सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे समझ में। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है ये भी देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 26 आपका कह रहा है कि यदि स्टार का अर्थ जोड़ है, एंड का अर्थ भाग है, ये आपके साइन दिए हुए हैं, ठीक है, ये चेंज करके दिए हुए हैं। आपको क्या करना है इसको जल्दी से जल्दी करने के लिए, या तो आप यहीं पे साइन लिख दीजिए, एंड का अर्थ यहाँ पे दिया हुआ है, एंड का अर्थ भाग है, ऐसे ही पंद्रह एट the rate का अर्थ आपको गुणा दिया हुआ है, यहाँ पे लिख दिया, ठीक है, प्रतिशत का अर्थ आपको घटाना दिया हुआ है और स्टार का अर्थ है जोड़, ठीक है, ऐसे ही तो दिया हुआ है। अब आपको पता है पहले भाग सॉल्व करते हैं, ठीक है, हम इसे क्या कर लेते हैं, यहाँ लिख लेते हैं 135 भाग 15 गुणा 10, परसेंटेज की जगह माइनस तीन और प्लस छः, ठीक है। आपको क्या करना है, सबसे पहले सॉल्व करना है हमें भाग, ठीक है, ये वाला सेक्शन हमें सॉल्व करना है। तो पंद्रह एक सौ पैंतीस, अगर मैं गुणा का चिन्ह लगाऊंगा तो एक बटे पंद्रह लिख सकता हूँ, या फिर सीधे मैं नीचे इसके लिख लेता, एक ही बात होती है। गुणा में आपका क्या दिया हुआ है, दस माइनस के तीन प्लस के छः, हम हमने इस पूरे को गुणा में ले लिया, ठीक है, इसको पूरे को किस में बदल दिया, गुणा में बदल दिया। अब क्या करना है, इसको हम गुणा, गुणा करके देख लेते हैं। पंद्रह निम्मा एक सौ पैंतीस, नौ गुणा दस यानी कि नब्बे माइनस के तीन, हमें माइनस के तीन प्लस के छः दिए हुए हैं, तो ये कि, कितना हो जाएगा, प्लस के तीन हो जाएंगे, यानी कि नब्बे प्लस के तीन बराबर तिरानवे। तिरानवे सी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। सी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट आपका प्रश्न क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा आरेख छात्र, कॉलेज और स्कूल के मध्य संबंध को बताता है। अब एक बात बताइए, आप छात्र किस में पाए जाते हैं, स्कूल में भी होते हैं। छात्र किस में पाए जाते हैं, कॉलेज में भी होते हैं। यानी कि छात्र का जो संबंध होगा वो दोनों जगह से होगा। छात्र का जो संबंध होगा वो दोनों जगह से होगा। ये मान लो मैं छात्र है, ये कॉलेज है, ठीक है, ये स्कूल है। अब इसमें गलती क्या है, छात्र का जो संबंध था वो कॉलेज से भी था, स्कूल से भी था, लेकिन कॉलेज का और स्कूल का भी इसमें संबंध हो रहा है, इसलिए क्योंकि कॉलेज का स्कूल का तो कोई संबंध, कॉलेज अलग होता है, स्कूल अलग होता है, छात्र का ही तो दोनों जगह संबंध होता है, ठीक है। ऐसा तो नहीं है छात्र अलग होता है, छात्र अलग होता है, इसमें छात्र अलग होता है, उसका छात्र एक ही तो छात्र होता है, पहले स्कूल में पढ़ लिया फिर कॉलेज चला जाता है। तो जो छात्र होता है उसका संबंध किससे हो जाएगा, स्कूल से हो जाएगा। कुछ छात्र स्कूल चले जाते होंगे, कुछ कॉलेज भी जाते होंगे, ठीक है।
तो इस प्रकार से क्या हो जाएगा आपका, ये वाला जो बी ऑप्शन क्या हो जाएगा आपका, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि छात्र का संबंध स्कूल से भी होता है, कुछ छात्र का संबंध कॉलेज से भी हो, हो जाता है, ठीक है। मान लो एक छात्रावास में कुछ छात्र रहते हैं, कुछ स्कूल चले जाते हैं, कुछ कॉलेज चले जाते हैं, लेकिन कॉलेज और स्कूल का कोई आपस में संबंध नहीं होगा, ठीक है। इस प्रकार से इस क्वेश्चन को सही करते हुए आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका दिया हुआ है, ये प्रश्न आकृति है, ठीक है, प्रतिबिंब आपको बताना है, इसका प्रतिबिंब क्या बनेगा। यहाँ पे जो डंडा लगा है, यहाँ पे मान लो आपका क्या रख दिया हमने, इतना ही आएगा तो इसे बना लेते हैं। यहाँ पे मान लो हमने मिरर रख दिया, ये मिरर का मतलब यहाँ पे शीशा रखा है। अब शीशा आप रख के देख लेना, शीशा आप रखोगे तो कैसे मिरर बनेगा यहाँ, ये बताना। ये वाला जो पोर्शन है ये ऐसे हो जाएगा उल्टा, ठीक है, और जो ऊपर है ये ऐसे ही रहेगा, ये लाइन भी ऐसी ही रहेगी, ये वाली लाइन भी ऐसी ही रहेगी, यही तो बनेगा, यही तो बनेगा। अब देख लेते हैं इसमें से ये इधर को बना हुआ है, ए ऑप्शन गलत हो गया, ये भी इधर को बना हुआ है तो ये भी बी ऑप्शन भी गलत हो गया। नेक्स्ट सी ऑप्शन हम, हम देख लेते हैं, सी ऑप्शन क्या कह रहा है। देखो ये इधर को बना हुआ है, ये वाला और ये वाला, ये दोनों बने हुए हैं, लेकिन इसमें ये वाला गोला क्या है, नीचे है, इसका मतलब ये भी ऑप्शन गलत हो जाएगा। अब इसमें क्या है, ऊपर है, ऐसे दिया है, सही है, लेकिन इसमें ये वाली जो लाइन है ना, इसे अगर हटा देंगे हम, मान लेते हैं ये नहीं है, तब ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो सी ऑप्शन आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न की ओर चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है, ये इसमें क्या करना है आपको, ये वाली जो आकृति दी हुई है ना, ये जो आकृति दी हुई है, ये आकृति आपको इन चारों ऑप्शन में ढूंढनी है कि कौन से ऑप्शन में ये आकृति है, ठीक है, और जिसमें होगी वही आपका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। आप प्रश्न आकृति देख लीजिए, आ गए चारों ऑप्शन, ठीक है। अब देखो ये इस कोने से जा रहा है और यहाँ पे आ रहा है, इस कोने में तो इसमें कोई नहीं है, तो ये ऑप्शन तो आपका गलत हो गया पहले ही, ये वाला तो आपका गलत हो गया। अब इसमें देख लेते हैं, इसमें इस कोने से जा रहा है यहाँ तक, ठीक है, यहाँ तक जा रहा है, फिर आगे जा रहा है, ऐसे जा रहा है, और ये नीचे आ रहा है, यानी कि बी ऑप्शन में आपकी आकृति दिख रही है, है ना। बी ऑप्शन में क्या है, आपकी आकृति ये वाली दिख रही है, तो बी ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन आपका बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रश्न, नेक्स्ट सॉरी, ये तीस प्रश्न आपके हो चुके हैं, तीस प्रश्न आपके हो चुके हैं। आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे, कैसा आपका प्रैक्टिस सेट लगा, ठीक है, और क्या इसमें सुधार हो सकते हैं वो भी आप बताएंगे। और ऐसे ही आपकी तीस प्रैक्टिस सेट की सीरीज होगी, आप पूरे तीस प्रैक्टिस सेट कर लेंगे तो लगभग आपके जो है बीस पच्चीस क्वेश्चन जो है इसमें आपके सही हो जाएंगे, ठीक है। आपको सारे तरीके मैं बड़े आराम से समझा दूंगा कौन सा प्रश्न कैसे करना है मैं, ठीक है। तो चलते हैं, धन्यवाद, नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट में मिलते हैं।